नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका हमारे चैनल Acharya jagendra Mishra में। दोस्तों, अगर आप अपनी लाइफ में कुछ नया सीखना चाहते हैं तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर करिएगा। रात सोने से पहले झाड़ू के नीचे चुपके से दबा दें एक चीज, मां लक्ष्मी दौड़ी चली आएंगी। दोस्तों, झाड़ू हर किसी के घर में होता है, लेकिन क्या आपको पता है झाड़ू को सीधे तौर से मां लक्ष्मी जी को जोड़कर देखा जाता है, क्योंकि झाड़ू में मां लक्ष्मी जी का वास होता है और झाड़ू को मां लक्ष्मी जी का प्रतीक भी माना जाता है। झाड़ू को लेकर बहुत सारे शुभ और अशुभ शगुन भी होते हैं। और झाड़ू कैसे खरीदे, कब खरीदे, कब फेंकें और झाड़ू के नीचे ऐसा क्या दबा कर रख दें रात सोने से पहले कि माँ लक्ष्मी जी दौड़ी दौड़ी चली आएं, जीवन में सारी खुशियां इकट्ठी हो जाए, सारी परेशानियां दूर हो जाए और गरीबी घर का रास्ता छोड़ दे। दोस्तों, इसके बारे में हम विस्तार से बताएंगे, क्योंकि झाड़ू जो है वो माँ लक्ष्मी जी का प्रतीक है और दरिद्रता, गरीबी रूपी परेशानी को घर से बाहर कर बाहर निकाल देती है, भगा देती है। झाड़ू से जुड़े हुए बहुत सारे प्रयोग हैं। आज हम आपको एक खास बात बताएंगे जो जीवन की तमाम परेशानियों से आपको मुक्ति दिला सकता है। वैसे झाड़ू माँ लक्ष्मी जी का प्रतीक माना जाता है और आर्थिक संपन्नता के लिए कई तरह के हम प्रयोग भी करते हैं, लेकिन कभी-कभी छोटी-छोटी चीज़ें भी बहुत मायने रखती है। तो आज हम कुछ खास बातें बताएंगे झाड़ू को लेकर। अगर छोटी-छोटी चीज़ों का ध्यान रखें तो घर से जो कलह क्लेश होते हैं खत्म हो जाते हैं और घर में माँ लक्ष्मी जी का वास होता है। अगर हम ज्योतिष की माने तो झाड़ू का महत्व सबसे ज़्यादा है। यह बीमारियों को दूर करने वाली शीतला माता अपने एक हाथ में झाड़ू लिए हुए रहती हैं और इसलिए झाड़ू नियमित रूप से अगर झाड़ू का प्रयोग करने के समय कुछ खास बातों का ध्यान रखना आवश्यक है। जैसा कि आपको पता है, सूर्यास्त होने के बाद कभी भी झाड़ू नहीं लगाना चाहिए, नहीं तो माँ लक्ष्मी जी रुष्ट हो जाती हैं। ऐसा करने से माँ लक्ष्मी जी रूठ जाएंगी। और दूसरी तरफ सूर्यास्त होने के बाद झाड़ू तो क्या पोछा भी नहीं लगाना चाहिए। बहुत सारी यानी बहुत जरूरी हो तब आप झाड़ू तो लगाएं, पर कूड़ा बाहर ना फेंकें, वरना घर की लक्ष्मी बाहर चली जाती हैं। तब छोटी-छोटी चीज़ों को ध्यान में रखना बहुत जरूरी है। झाड़ू ज्योतिष की माने तो हमेशा एक ही जगह पर रखने का स्थान रख लें, कोशिश करें। अब यह नहीं कि कहीं पर भी झाड़ू लगाया और इधर उधर रख दिया, एक ही जगह पर झाड़ू रखें। ऐसा ना करें, वरना घर में आपको धन तो आएगा लेकिन आगमन, जो धन के आगमन है वो प्रभावित होंगे। आर्थिक परेशानियों से भी आपको गुजरना पड़ सकता है। तो झाड़ू को जहां तहां ना रखें। और झाड़ू अगर सपने में आप देखते हैं तो इसका मतलब है कुछ आर्थिक नुकसान हो सकता है। इसलिए अगर सपने में देखें झाड़ू को तो तुरंत गाय को सुना दें या फिर किसी पौधे को सुना दें, उनसे क्षमा मांगे। ऐसा करने से स्वप्न का दुष्प्रभाव समाप्त हो जाएगा। कुछ समय से, जैसे कि मान लीजिए बहुत दिन, साल, छः महीने हो गए आपके घर में झाड़ू पड़ा हुआ है, पुराना झाड़ू मानते हैं खराब नहीं, आप ल-, को लगता कि खराब है, लेकिन पुराना झाड़ू है और आप फेंकना नहीं चाह रहे हैं, लेकिन फेंक दीजिए, क्योंकि इसमें निगेटिविटी चीज़ें बहुत ज़्यादा हो जाती है। ज़्यादा पुराना झाड़ू को यूज भी नहीं करना चाहिए।
और ना ही टूटा फूटा हुआ झाड़ू घर में रखना चाहिए। इससे क्या होता है कि जब आप झाड़ू लगाएँगे तब टूट टूट कर झाड़ू गिरेगा तो जीवन की धन की जो परेशानियों को बढ़ा देगा। पुरानी झाड़ू को घर से बिल्कुल भी आप यानी कि बाहर निकाल दें और जब भी नई झाड़ू आपको उपयोग में लानी हो तो शनिवार के दिन आप झाड़ू झाड़ू की शुरुआत करें और झाड़ू झाड़ू लेकर आए तो बेहतर होता है। जीवन में धन आएगा और खुशियाँ बरसेंगी। जिस तरह से आप अपने घर में धन को छुपा कर रखते हैं, उसी प्रकार से झाड़ू को भी छुपा कर रखना चाहिए, ढक कर रखना चाहिए। लोगों की नज़रों से आप झाड़ू को बचा के रखें, ऐसी व्यवस्था करें। भूल कर भी खुले आसमान पर खुली जगह पर झाड़ू को ना रखें, वरना जीवन में परेशानी बढ़ जाएगी। क्योंकि जब आप खुले आसमान पर नीचे रखते हैं तो झाड़ू को तो जीवन में कष्ट बढ़ेगा, ऐसा ना करें। झाड़ू को जब भी आप अपने घर में रखें, हमेशा ढक कर रखने की व्यवस्था करें। वैसे तो झाड़ू रखने की सही जो दिशा होती है, उत्तर पश्चिम की दिशा होती है तो आप उसी दिशा में रखने की व्यवस्था करें। और झाड़ू को कभी भी किचन में ना रखें। और दूसरी बात, झाड़ू जब आप लगाते हैं तो कभी कभी क्या करते हैं, कई बार बच्चे झूठ इधर उधर करते हैं और उसमें आप झाड़ू लगा देते हैं, समेट देते हैं। ऐसा ना करें, पहले पानी का छिड़काव करें, फिर आप झाड़ू लगाएँ। अब चूंकि झाड़ू के नीचे क्या चीज रखें रात सोने से पहले कि माँ लक्ष्मी की कृपा बरसे। देखिए, रात सोने से पहले झाड़ू के नीचे आप जो कौड़ी होती है ना, कौड़ी माँ लक्ष्मी को बहुत प्रिय होती है। झाड़ू भी माँ लक्ष्मी को प्रिय होता है, कौड़ी भी होती है। तो जो कौड़ी होती है वो जरूर आप रात सोने से पहले झाड़ू के नीचे दबा के रखें तो जीवन में खुशियां बढ़ती हैं, गरीबी घर का रास्ता छोड़ देती है। या फिर कौड़ी नहीं है तो धनिया, साबुत धनिया, खड़ी धनिया आप झाड़ू के नीचे दबा के रख दें तो माँ लक्ष्मी जी दौड़ी दौड़ी चली आएंगी। और अगर हो सके तो रात सोने से पहले आप जरूर एक रुपए का सिक्का अगर हो तो रख दीजिए रात सोने से पहले झाड़ू के नीचे। फिर देखिए माँ लक्ष्मी जी कैसे दोनों हाथों से धन बरसाती हैं। खूब धन आएगा, धन की बारिश हो जाएगी आपके घर में, गरीबी घर का रास्ता भूल जाएगी और रोडपति भी होंगे, करोड़पति। और अगर कुछ भी ना हो तो मोर का पंख आप झाड़ू के नीचे रख दे, दो की मात्रा में मोर का पंख रख दीजिए झाड़ू के नीचे रात सोने से पहले, फिर देखिए कैसे चमत्कार होता है। या फिर आप चाहें तो रात सोने से पहले अगर कुछ नहीं है तो लौंग, इलायची और एक सुपारी रात सोने से पहले झाड़ू के नीचे रख दें तो जीवन में खुशियां बढ़ती है। या फिर आप चाहें तो रात सोने से पहले आप झाड़ू के नीचे हल्दी की गांठ रख दें पाँच की मात्रा में, तो खुशियां बरसेंगी, माँ लक्ष्मी कृपा आपके घर में बरसेगी, खूब धन धान की बरकत होगी, कभी भी धन की कमी नहीं आएगी। तो दोस्तों, रात सोने से पहले झाड़ू के नीचे इनमें से कोई भी एक चीज रख दें तो विशेष लाभ होता है, विशेष लाभ होता है। वैसे तो आप चाहें तो काली मिर्च भी आप रख सकते हैं, इलायची रख सकते हैं, विशेष लाभ होता है। माँ लक्ष्मी कृपा बरसती है आपके घर में। तो दोस्तों, रात सोने से पहले झाड़ू के नीचे इनमें से कोई भी एक चीज दबा के रख दें, माँ लक्ष्मी दौड़ी चली आएंगी। तो दोस्तों, कमेंट में जरूर लिखेगा जय महालक्ष्मी, और वीडियो को लाइक करें, ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें, चैनल को सब्सक्राइब करें। जय महालक्ष्मी।